हलो एवरिवन आप देख रहे हैं चैनल अमीन इन्फो डली उनिवर्सटी के PG admission form अगर आप लोगोंने फिल करे हैं और उस form के अंदर कुछ correction आपको करनी है या फिर आपने अपने graduation का result आने से पहले form अप्लाई किया था result अवेटिट वाला option चूज करके और अब आपका जो result है वो भी आगया है तो marks भी obviously आपको अपडेट करने होंगे तो इस वीडियो में जारा सारा जो procedure है क्या क्या चीज़े आप edit कर सकते हो और marks आपको अपडेट कैसे करने हैं वो भी मैं आपको इस वीडियो में बता हूँगा जिसने form apply कर दिया है marks अपडेट कर दिया है अगर उसको लगता है कि उसने गलत marks लिके हैं वो उसको change भी कर सकता है तो यह हमारा PG admission portal login है I hope आपको मालूम होगा कैसे इसको login करते हैं description box में आपको उसका link मिल जाएगा login करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो personal details update details के section में तीन option है personal details, update parents, employment details और update banks details तो यह तीनों section आप update कर सकते हो personal details के अंदर आप अपना नाम father name, mother name, date of birth, nationality तो नहीं जो आपका state of domicile है वो सब चीज़े update कर सकते हो ठीक है personal details में किलिक करता हूँ यहाँ पर आप देख सकते हो अपना नाम वगरा जो भी आपकी personal details है इसको आप edit कर सकते हो ठीक है, इसके बाद बाद बाकी की तो जो option है यह obviously आप इस पर क्लिक करके इसको update करना चाहँ हो तो वो भी कर सकते हो फिर हम और नीचे आते हैं यहाँ पर action के आगे लिखा हुआ है update application इस option पर जब आप क्लिक करोगे तो other application तो other चीज़े जो हैं वो भी आप इसमें update कर सकते हो लेकिन याद रखी का हर एक चीज़ update नहीं होती है तो जो भी चीज़ अगर आपको लगता है गलत थी वो इसमें update करने का option आ रहा है तो आप कर सकते हो जिसे मैं update application पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर दिखा रहा है कि you are applying in m.com please update the form and select desired admission criteria तो यह education details जो मैंने fill करी हुई है उसको मैं update कर सकता हूँ ठीक है यह नीचे सारी education details है 12th के marks भी, graduation के marks भी ठीक है जी और बाकी course apply करा हुआ है तो इसको मैं edit कर सकता हूँ course को change नहीं करता है of course लेकिन जो entrance based अगर merit based दोनों के लिए apply करना था मुझे को तो इसको मैं edit कर सकता हूँ ठीक है तो यह सब चीज़े हैं और जो तो चीज़े आप update करता जाओके कर नीचे update का भी option होगा इस पर आप click करते जाओके ठीक है इसकी अलावा जो हमारा main concern था इस वीडियो का वादा marks को update करने का अपडेट detail के section में red color marks का एक option है इस option पर आप click करोगे और यहाँ पर आपको बताया जागा आपको guide करा जागा किस तरह से आपको अपने marks अपडेट करने है जिसा अगर आपने graduation DU से करिए और आपको जो result है obviously CGPA mode में आता है तो आपको मालूम होना चाहिए कि हर year की CGPA होती है उसको अगर आप 9.5 से multiply करते हो तो percentage calculate हो जाती है similarly जो आपका aggregate CGPA आता है उसको आप 9.5 से multiply करते हो तो आपकी aggregate percentage graduation की निकल जाती है तो यहाँ पर लिखावा procedure to calculate your percentage for qualifying degree under CBCS program तो यह CBCS program जो आपका है इसमें लिखावा percentage of marks is equal to CGPA into 9.5 please enter the result of your qualifying degree in percentage enter percentage of each year of your graduation आप अपने हर graduation के पूरे हर year यानि कि year wise जो percentage है वो यहाँ पर mention करोगे ठीक है यहाँ पर performer भी दिया हुआ है तो इसको आप चाहो तो पढ़ लीजिएगा वहीं अगर हम बात करें class 12 की तो class 12 में बोलते हैं कि aggregate of marks 5 subject including one language in class 12 board examination एक language को include करना और अपने 5 subject के marks आप इसमें add करोगे अगर additional में आपके marks ज्यादा हैं तो वो भी आप include कर सकते हो बट 5 subjects के आपको इसमें लिखने है ठीक है और नीचे आपको फिर marks लिखने होंगे qualifying degree के percentage, final year percentage आपकी लिखनी होगी यानि कि third year की और prior to final year यानि कि second year की और second year prior to final year यानि कि first year की ये सब चीज़े याँ पर हैं इसको आप percentage लिख दीज़ेगा और update बटन पर क्लिक कर दीज़ेगा T.U.P.G. admission पोटल पर जाकर marks अपडेट करने हैं और जो चीज़े आप edit कर सकते हो वो इसमें show होंगी अगर आपको लगता है कि वो चीज़े आपने पहले गलत फिल कर ले थी तो उसको भी आप यहाँ से जाकर edit कर सकते हो तो इसी के साथ दोस्तो अभी के लिए फिलाल के लिए वीडियो में इतना है थैंक